पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप news4Nation पर बज गए हैं दिन के 11 और 3 घंटों की जो वो काउंटिंग है वो पूरी हो चुकी है। लगभग दो राउंड जो है बिहार भर की तमाम सीटों पर पूरे कर लिए गए हैं और वहां पर क्या नतीजे आ रहे हैं वो आपको बता रहे हैं। तो देखिए, इलेक्शन कमीशन के हिसाब से, क्योंकि टीवी उवी की भीड़ भाड़ में मत पड़िए, यहाँ पर जो है वो ऑथेंटिक जानिए। और यही आंकड़ा है कि बिहार में जो 40 सीट है उसके हिसाब से जेडीयू 15 सबसे बड़ी पार्टी, बीजेपी नंबर 2 पर 11 सीटों के साथ, लोजपा 5 में से 5 पर बढ़त बनाए हुए है। जो आरजेडी है Tejashwi Yadav की, उनको बड़ा झटका लगा है बिहार में 4 सीटों पर वो फिलहाल आगे हैं। सीपीआईएमएल जो है 2 पर, कम्युनिस्ट पार्टी 1 पर, कांग्रेस 1 पर और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा को 1 सीटों पर जो है वो बढ़त है। हम के हाथ से जो है क्योंकि मांझी बस चुनाव लड़ रहे थे तो वहां पर वही स्थिति हो रही है। अब चलिए जेडीयू की बात करते हैं। जेडीयू की 15 सीटें वाल्मीकि नगर, शिवहर, सीतामढ़ी, झंझारपुर, सुपौल, कटिहार, पूर्णिया, मधेपुरा, गोपालगंज, सिवान, भागलपुर, बांका, मुंगेर और नालंदा में बड़ी बढ़त है। और सिवान के हिसाब, सिवान को देखें तो विजय लक्ष्मी जो है वहां पर आठ सौ बासठ वोटों से आगे आ गई हैं और हिना शाह यहाँ पर पीछे हो गई हैं। पूर्णिया में संतोष कुशवाहा की बात कर लेते हैं तो संतोष कुशवाहा चुनाव लड़ रहे थे वहां पर, 14 में जीते, 19 में जीते और एक बार फिर से बढ़त बना ली है। और पप्पू यादव फिर से वहां पर पीछे हो गए हैं। यहां पर तो बीमा भारती कहीं रेस में भी नहीं है। अगर इस सीट को थोड़ा खोल के दिखा दें आपको तो बीमा भारती को सिर्फ और सिर्फ 1816 वोट आए हैं, जिसके लिए Tejashwi Yadav ने करीब 20 ज्यादा विधायकों को, विधान पार्षदों को वहां पर कैंप करवाया, खुद चार चार दिन रहे वहां पर और 2000 वोट भी फिलहाल नहीं आ पाया उनको। और यहाँ पे पप्पू यादव और लड़ाई जो है संतोष कुशवाहा के बीच में हो रही है और संतोष कुशवाहा को करीब ढाई हजार वोटों का यहाँ पे एक बड़ा धीरे धीरे करके जो बढ़त है वो उनकी बढ़ती जा रही है। किशनगंज सीट ने चौंका दिया है पूरे बिहार को। किशनगंज सीट पिछले बार जदयू हार गई थी, इस बार किशनगंज में मुजाहिद आलम वहां पे जो है वो बढ़त बनाए हुए हैं वहां पर और बारह हजार इक्यासी वोटों की बढ़त हो गई है यहां पर। और कांग्रेस के हाथ से बिहार की किशनगंज सीट जो जीती हुई थी पिछले बार की, वो सीट हारती हुई नजर आ रही है। शिवहर में लवली आनंद को बढ़त हो गई है बारह हजार से ज्यादा वोटों की। वाल्मीकि नगर में सुनील कुमार को ग्यारह हजार वोटों की बढ़त हो गई है। झंझारपुर में रामप्रीत मंडल पांच हजार वोटों से आगे हो गए हैं करीब करीब। जबकि आपको अगर बात करें मधेपुरा में तो वहां पर तो बहुत बड़ी बढ़त है, वो करीब वहां पर तैंतीस हजार नौ सौ तीस वोटों की बढ़त हो गई है। गोपालगंज में तेईस हजार आठ सौ पचासी वोटों की बढ़त बना ली है आलोक सुमन ने। और बांका में गिरधारी यादव को भी सत्रह हजार जो है नौ सौ अठारह वोटों की बढ़त हो गई। ये बात कर रहे थे जदयू की। अब इसके बाद आते हैं बीजेपी की, दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है, ग्यारह सीटों पर आगे चल रही है। पश्चिमी, पूर्वी चंपारण, मध्य, मधुबनी, अररिया, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, महाराजगंज, सारण, पटना साहिब, बक्सर, औरंगाबाद और नवादा में उसको बढ़त है। और अगर हम देखें इस हिसाब से तो अगर बीजेपी की अगर बात कर ले तो बीजेपी जो चुनाव लड़ रही थी वो थी पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण बढ़त है यहाँ पे बीजेपी को। इसके साथ साथ बीजेपी को बढ़त है आपको मधुबनी में, बीजेपी को बढ़त है आपको अररिया के अंदर में। बीजेपी जो है अगर उसको देखें तो बीजेपी को बढ़त है मुजफ्फरपुर के अंदर में, उसके साथ साथ बीजेपी बढ़त बनाए हुए है सारण के अंदर में भी। तो ये स्थिति है यहाँ पर। और देखिए सारण में रोहिणी आचार्य जो हैं वो करीब 2000 वोटों से पीछे हो गई हैं। ये ये 11 बजे का आंकड़ा है यहाँ पे। इसके बाद आरजेडी की बात करें, आरजेडी का ग्राफ चार से ऊपर जा ही नहीं रहा और अब तीन पर आ गई है पार्टी जब हम वीडियो कर रहे हैं। उजियारपुर, पाटलिपुत्र और सिर्फ जहानाबाद में उसको बढ़त है। और सबसे बड़ी बढ़त अगर देखें अगर आंकड़ों के हिसाब से तो मीसा भारती ने बनाई है और जहानाबाद में सुरेंद्र यादव ने, सुरेंद्र यादव को तेरह हजार नौ सौ अंठावन वोटों की बढ़त हो गई है, जबकि मीसा भारती को दस हजार तीन सौ निन्यानवे वोटों की बढ़त हो गई है। उजियारपुर में अब आलोक मेहता पीछे जा रहे हैं धीरे धीरे करके और वहां पे तीन हजार तीन हजार एक सौ अंठावन वोटों की बढ़त है वहां पे। चिराग पासवान की लोजपा पांचों सीट पर जो है लगातार बढ़त बनाए हुए है और चौंका रही है वैशाली। वैशाली में बड़ी बढ़त बना ली है अब बीना देवी ने, पांच हजार तीन सौ अड़सठ वोटों की बढ़त हो गई है वैशाली में। और मुन्ना शुक्ला पांच हजार तीन सौ अड़सठ वोटों से, जो आंकड़ा हजार के नीचे था दूसरे राउंड में अब पांच हजार, पांच हजार के आसपास में जो अंतर बढ़ गया है। इसके साथ साथ हाजीपुर की बात करें तो चिराग पासवान को नौ हजार वोटों की बढ़त। चिराग पासवान के आ, की ही पार्टी से शांभवी चौधरी चुनाव लड़ रही थी, इक्कीस हजार वोटों की बढ़त है उनको। और जमुई की बात करें तो अरुण भारती जो कि उनके जीजा जी हैं, चिराग पासवान वहीं से सांसद हैं मौजूदा वक्त में, और वहां पर सोलह हजार सात सौ उनतीस वोटों की बड़ी बढ़त जो है उनको दिख रही है। सीपीआई की बात करें दो सीटों पे आगे है और आरा और काराकाट में, आरा में अंतर बड़ा हो गया है सीपीआई का, जो है सुदामा प्रसाद और आरके सिंह में वहां पे लड़ाई थी और आरके सिंह पिछड़ गए हैं नौ हजार एक सौ तिरासी वोटों से। और काराकाट में उपेंद्र कुशवाहा और पवन सिंह दोनों पीछे हो गए हैं और वहां पे राजा राम सिंह नौ हजार नब्बे वोटों से आगे जो हैं वो बड़ी बढ़त बनाते हुए नजर आ रहे हैं। कांग्रेस की बात करते हैं बिहार में तो कांग्रेस के हिस्से में एक सीट है सासाराम की और वहां पे सासाराम पर भी जो बढ़त है वो बड़ी हो रही है। सासाराम की बात करें तो शिवेश राम भाजपा के वो वहां पर जो है पीछे जा रहे हैं वहां पे और बढ़त बनती हुई नजर आ रही है वहां पे आपको मनोज कुमार को आठ हजार छह सौ इकसठ वोटों की बढ़त है उनको। इसके साथ साथ हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा में जीतन राम मांझी बड़ी जीत की तरफ गया में चौवालीस हजार से ज्यादा वोटों की बढ़त बना ली उन्होंने और समझिए कि वो लगभग अब चुनाव जीत रहे हैं एक तरीके से आप ये कह सकते हैं। फिलहाल ये पूरी स्थिति है बिहार के अंदर में। फाइनल आंकड़ा है चुनाव आयोग का, पंद्रह पर जदयू, बीजेपी ग्यारह पर, लोजपा रामविलास अपनी पांचों सीट जीतती हुई नजर आ रही है। आरजेडी के खाते में सिर्फ चार सीटें, सीपीआई को दो, सीपीआई को एक, सीपीआईएमएल को माफ कीजिएगा दो, सीपीआई को एक, कांग्रेस को एक और हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा को एक है। पप्पू यादव पिछड़ गए हैं, पवन सिंह नहीं है कहीं रेस में। चौंका रहे नतीजे। आरा में आर के सिंह सबसे कद्दावर नेताओं में गिने जा रहे थे, बिहार के राजपूत समाज से आते थे, केंद्रीय मंत्री हैं, वो चुनाव हारते नजर आ रहे हैं। दस हजार का करीब जो अंतर है वो आ गया बिहार में। ग्यारह बजे का ये पूरा हाल है। साढ़े ग्यारह बजे फिर से हाजिर होंगे, दिखाएंगे कि क्या चल रहा है बिहार की चालीस सीटों पर। फिलहाल देश की अगर बात कर लें तो देश पर एक फाइनल आंकड़ा देश का, और देश पर यह आंकड़ा है चार सौ बयालीस सीटों का। बीजेपी दो, दो सौ अड़तीस पर आगे चल रही है, कांग्रेस अंठानवे पर, समाजवादी पार्टी नंबर तीन की पार्टी होकर के तैंतीस सीटों पर आगे है और तृणमूल कांग्रेस अट्ठाईस सीटों पर आगे है। इसके साथ साथ डीएमके को इक्कीस, टीडीपी को जो है सोलह पे बढ़त है, जनता दल यूनाइटेड को पंद्रह, शिवसेना उद्धव ठाकरे जो गुट है उसको ग्यारह, एनसीपी जो है शरद पवार वाली जो गुट पार्टी है उसको आठ, शिवसेना जो आ, सरकार में है वहां पर उसको छह, लोक जनशक्ति पार्टी पांच, कम्युनिस्ट पार्टी पांच, आरजेडी चार, सीपीआई को तीन और इंडियन जो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग है उसको तीन सीटों पर बढ़त है। आम आदमी पार्टी को तीन पे बढ़त फिलहाल है। ये बिहार का और देश की स्थिति है फिलहाल ग्यारह बजे का। नमस्कार।